लग रही है ना एकदम मस्त ढेले वाले जैसी Ragda Bhel. बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि मेरा एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालकर देखिए घर में कितनी तारीफें मिलती है। आज हम बनाएंगे ऐसी मस्त चटाकेदार सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स वाली Ragda Bhel. तो बने रहिए मेरे साथ मेरे किचन में, Darshna's Kitchen. सबसे पहले हमें लेनी है इस तरह की बड़ी सी कढ़ाई जिसमें मैंने टू टेबलस्पून ऑयल लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे जीरा और भून जाए उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हींग। नेक्स्ट ऐड करेंगे थ्री टेबलस्पून सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स सूखे लाल मिर्च, लहसुन और कोकोनट की ड्राई चटनी, जिससे टेस्ट और कलर बहुत ही बढ़िया आएगा और कोकोनट से रगड़ा गाढ़ा बनेगा और इसका टेस्ट आपको तारीफें दिलाएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की आंच धीमी रखेंगे। नेक्स्ट ऐड करेंगे उबले हुए मटर। सूखे मटर के दाने को मैंने रात भर भिगो के रखा था। उसके बाद मैंने इसे कुकर में तीन विसल लगा के बॉईल कर लिया है। ये मैंने लिया है 200 ग्राम और इसे पानी के साथ ही इसमें ऐड कर लेंगे। नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे 500 ग्राम बॉईल किए हुए आलू, जिसको हाथों से इस तरह से मसल कर ऐड कर देंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च, टेस्ट टू सॉल्ट और एक टेबलस्पून Chaat मसाला। अब सबको मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे। जैसे जैसे ये उबलेगा टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा और खुशबू भी उसकी पास वाले घर तक जाएगी, बिल्कुल लारी वाले जैसे ही। रगड़ा उबाल कर तैयार है। अब इसके ऊपर ऐड करेंगे धनिया, गैस को बंद कर लेंगे और इसको साइड में कर लेंगे। Time to assembling, plating, serving. सबसे पहले सर्विंग प्लेट लूंगी, इसमें ऐड करूंगी गर्मा गर्म रगड़ा। उसके ऊपर ऐड करेंगे मुरमुरे, योर रिक्वायर्ड। नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे टमाटर की चटनी, इमली की खट्टी मीठी चटनी, प्याज, टमाटर, बीटफ्रूट, अनारदाना और ऊपर से रगड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे, बारीक Chaat सेव और लास्ट में ऐड करेंगे धनिया गार्निशिंग के लिए। आप इसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट्स को कम या ज़्यादा कर सकते हो और आपको पसंद ना आए उसे स्किप भी कर सकते हो। ये लीजिए मुंह में पानी लाने वाली झटपट बनने वाली चटाकेदार Ragda Bhel. जब हो खानी ढेले वाली Ragda Bhel तो झट से इसे बनाए और एंजॉय कीजिए। आपके लिए मैं नेक्स्ट नई कौन सी रेसिपी लेकर आऊँ और ये वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इसे Like कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ Share कीजिए। चैनल पे नए हो तो Subscribe कीजिए, साथ में बेल बटन दबाना ना भूले ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching Darshna's Kitchen.